आज मेडिकल और वैग्यानिक सबूत है कि अगर आप खुश रहें 24 गंटे के लिए एक पल भी चिंता, क्रोध या बेचैनी के बिना अगर आप सिर्फ 24 गंटे आनंदित रहें तो आपकी बुद्धी 100 प्रतिशत तेज हो सकती है हाँ, आपका शरीर और दिमाग बहुत बहतर तरीके से काम करेगा मेडिकल और वेग्यानिक रूप से हम आज इसे साबित कर सकते हैं, आपकी बलड केमिस्ट्री बदल जाएगी, आपके बारे में सब कुछ बदल जाएगा, अगर आप सिर्फ 24 गंटे बहुत खुश रहें तो हम इसे कैसे हासल करें, हम ध्यान करें, हम योग करें, हम उस तक कैसे पहुँच सकते हैं मैं योग शब्द का इस्तिमाल नहीं करना चाहता क्योंकि जब मैं उस योग को देखता हूँ जो पश्चिम के लोग कर रहे हैं, खासकर अमेरिका में वो सही नहीं है वो मुझे डराता है क्योंकि ये एक बहुती सूक्ष्म तक्नीक है, ये कोई exercise नहीं है लोग सोचते हैं, ये एक exercise है अगर आप बस fit रहना चाहते हैं, तो tennis खेलिए, तैरिए, पहाड़ पर चड़िए, आप fit रहे हैं उसके लिए योग करने की ज़रूरत नहीं है देखिए, योगित प्रणाली एक गहन विज्ञान है जो आपके शरीर की जामिती को ब्रहमांड की जामिती से मिलाता है ब्रहमांड ये जामिती के साथ आपके शरीर की जामिती को मिलाने से मेरा मतलब है कि सौर प्रणाली इस शरीर को तयार करने के लिए कुमहार के पईये की तरह काम कर रही है आदियोगी पहले योगी ने 15,000 साल पहले कहा था जब तक मानव शरीर आगे विक्सित नहीं होता कोई दूसरा तरीका नहीं है और मानव शरीर तब तक आगे विक्सित नहीं हो सकता जब तक कि सौर मंडल या ग्रहों के व्यवस्था में कुछ बुनियादी बदलाव नहीं होते आज मौडन नियूरोलोजिस्ट काफी हद तक ऐसी ही बात कह रहे हैं यह अजीब है कि वो 15,000 साल बात कुछ ऐसा ही कह रहे हैं यह बहुत से लोग एक बड़ा सवाल पूछ रहे हैं क्या इंसानी दिमाग और विक्सित हो सकता है तो अब वो कह रहे हैं कि भौतिक नियम नियूरोलोजी के नियम नहीं भौतिक नियम इंसानी दिमाग को और अधिक विक्सित नहीं होने देंगे क्योंकि यह सिर्फ ऐसे विक्सित हो सकता है आप या तो नियूरोन के आकार को या नियूरोन्स की संख्या को बढ़ा सकते हैं दिमाग में अगर आप नियूरॉन्स के आकार को बढ़ते हैं, तो उन्हें जितनी उर्जा की जरूरत होगी, उतनी उर्जा शरीर नहीं दे पाएगा, अब भी जैसे कि आप आराम से यहां बैठे हैं, आपकी उर्जा का 20 प्रतिशत हिस्सा दिमाग लेता रहता है, ये इतना छोटा सा है ये 20 प्रतिशत उर्जा का उपयोग कर रहा है, 80 प्रतिशत शरीर के बाकी भाग कर रहे हैं, आपने देखा होगा कि अगर किसी को बहुत चिंता है, तो उनका वजन कम हो जाता है, तो बहुत से लोग स्लिम है, शायद एक्सरसाईस से नहीं, वो बस चिंता कर रहे हैं, तो अगर आप नियूरॉन के आकार को बढ़ाना चाहें, तो भौतिक नियम ये होने नहीं देंगे, और अगर आप नियूरॉन्स की संख्या बढ़ाना चाहें, तो आपकी इस पश्टता चली जाएगी, तो वो कह रहे हैं, भौतिक नियमों के अनुसार, भौतिक नियम मूल रूप से धर्ती के सूरे और दूसरे ग्रहों के संबंद में घूमने का नतीजा है तो जब तक कि भौतिक नियम नहीं बदलते यानि जब तक कि सौर प्रणाली में कुछ बड़े परिवर्तन नहीं होते इनसानी दिमाग आगे विक्सित नहीं हो सकता ये मौडरन नियूरालोजी है ये आदियोगी ने 15,000 साल पहले कहा था कि जब तक सौर मंडल में कुछ बुनियादी बदलाव नहीं होंगे इनसानी शरीर विक्सित नहीं हो सकता सिर्फ यही तरीके हैं जिनसे आप ये कर सकते हैं उन्होंने कहा आप बस इसका ज्यादा से ज्यादा बहतर इस्तिमाल करना सीख सकते हैं पर इसे और विक्सित नहीं कर सकते